Hi beautiful angels, welcome to the divine family. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। मेरा नाम है Renu, Renu और मैं ये रीडिंग सेशन लेके आई हूँ आप लोगों के लिए, जो होगा कि इस आने वाले वीक में जो स्टार्ट हो रहा है आज से, कि इस वीक में कौन सी ब्लेसिंग्स आपके लिए, कौन सी चेंजेस आ रही हैं, सरप्राइजेस आ रहे हैं, वो देखेंगे हम लोग। और ये होगी general collective reading next seven days के लिए। तो हो सकता है आपके साथ पूरी रीडिंग रेजोनेट करे और हो सकता है कि कुछ part of the reading resonate करे। तो रेजोनेट कर, जो रेजोनेट करती है उसको रख लीजिए और बाकी को छोड़ दीजिए। यहाँ पर है मेरे पास मेनोलॉजी डेक। सबसे पहले हम लोग देखेंगे इसमें से कौन सी चेंजेस और क्या चल रहा है, क्या सरप्राइजेस, ब्लेसिंग्स आने वाली हैं आप लोगों के लिए इस आने वाले वीक में। सबसे पहले हमारे पास कार्ड आया है, it's time to release negativity, full moon in Scorpio. मुझे लग रहा है कि किसी डायरेक्शन में, किसी एक जगह पर आप फोकस कर रहे हो, किसी एक न्यू डायरेक्शन में जा रहे हो, कुछ नया स्टार्ट कर रहे हो, उस वजह से आपका वहाँ पे पॉजिटिव रहना, रिस्क लेना, आगे बढ़ना और फोकस रहना वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पे मुझे वो लग रहा है जिस वजह से आप रिलीज़ कर पाओगे नेगेटिविटी को, और ये एनर्जी आपके लिए हेल्पफुल होगी क्योंकि ये आपको पुश देगी आपके आगे बढ़ने के लिए, राइट। जब भी हम लोग कुछ ना कुछ रिलीज़ करते हैं तो कुछ ना कुछ पॉजिटिव हम लोग अट्रैक्ट करते हैं, मैनिफेस्ट कर पाते हैं। यहाँ पर हैं दो कार्ड आ गए हैं तो इतने ही लेंगे हम लोग। You are good enough. तो जो मैंने बोला था, अगर आप डगमगाते हो, किसी चीज़ के लिए कंफ्यूज होते हो या कॉन्फिडेंस की कमी होती है इस डायरेक्शन में जाने के लिए, तो अपने आप को रिमाइंड करवाना है कि यू आर गुड इनफ, आप कर सकते हो। किसी भी तरह के अपने आप को जज नहीं करना आपने। इनर ब्यूटी, आउटर ब्यूटी के साथ साथ आपको इनर ब्यूटी जो आपकी है, आपके गिफ्ट्स हैं, आपके टैलेंट्स हैं, उनके ऊपर आपको फोकस करना है। ज़्यादा सोचना नहीं है, जिस तरफ भी जा रहे हो जस्ट रिलीज़ करते जाओ नेगेटिविटी को और आगे बढ़ते जाओ। और यहाँ पर है कि अपने आप को जज मत कीजिए, इसलिए मेरे कई बार मैसेज आता है कि अप्रिशिएट योर सेल्फ, अपने सेल्फ लव पे ध्यान दीजिए, अप्रिशिएट कीजिए, आप वो कर सकते हो और आप गुड इनफ हो कि आप अपने ड्रीम्स को फॉलो कर सकते हो, अपने जो भी आप अचीव करना चाहते हो, जो भी आपके ड्रीम्स हैं या जो भी डायरेक्शन में आप जा रहे हो वहाँ पे आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी। तो इस बात का आपको विश्वास रखना है अपने ऊपर भी और यूनिवर्स के ऊपर भी। लास्ट कार्ड है be bold and make the first move. तो अगर आप सिर्फ अभी सोच रहे हो लेकिन श्योर नहीं हो, क्योंकि हो सकता है कि आप अपने आप को जज कर रहे हो या सोच रहे हो कि आपसे होगा या नहीं होगा, तो यहाँ पे अगेन वही मैसेज है कि आपको फर्स्ट मूव यानी कि इनिशिएट, बिगिन, स्टार्ट करना कुछ, वो ज़्यादा ज़रूरी है। राइट नाउ अपने आप को प्रायोरिटाइज करना, अपने आप को अहमियत देनी। जितना ज़्यादा आप बोल्ड बनोगे उतनी ज़्यादा जो है आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और आप धीरे धीरे जो है नेगेटिविटी को रिलीज़ करते जाओगे। तो यहाँ पर किसी न किसी तरह का आपको रिस्क लेने की ज़रूरत है जिससे आप डर रहे हो या आप लेने वाले हो इस हफ्ते में, जिसके बारे में आप सोच रहे हो। बहुत अच्छी यहाँ पर चेंजेस हैं। तो हम लोग अब टैरो से देखेंगे कि क्या हो रहा है। तो यहाँ पर मैं मैं निकालूंगी <clears throat> हर एक कार्ड के लिए हम लोग क्लैरिफाई करेंगे किस तरह की नेगेटिविटी है जो आपको रिलीज करनी है। जो भी आप ड्रीम्स मैनिफेस्ट कर रहे हो, आप लिख के कर रहे हो, आ, ये ये भी हो सकता है कि आपका ड्रीम्स हो, आपकी क्रिएटिविटी हो, बुक लिखना या कुछ ऐसा करना, नया कोई काम शुरू करना, क्योंकि जो प्रिंसेस है वो लर्नर्स होते हैं, कुछ सीख रहे हो आप, कुछ नया स्टार्ट करना चाहते हो, जैसे मैंने पहले भी बोला। तो यहाँ पर लिखना आपके लिए हेल्पफुल होगा, you know लिख के रिलीज करना नेगेटिविटी को, वो बहुत हेल्पफुल होगा आपका। लिख के हीलिंग करना, यहाँ पे पेंटिकल्स हैं, वो भी हेल्पफुल होगा। और ये भी हो सकता है कि आप आ, किसी तरह की ऑटो राइटिंग, किसी तरह के मैसेजेस को रिसीव कर पाते हो लिखकर, वो भी आपके लिए हेल्पफुल होगा। मैनिफेस्ट करना लिखकर, वो भी हेल्पफुल होगा। अकेले में समय बिताना, नेचर में समय बिताना, अपनी इंट्यूशन के साथ जोड़ना नेचर में जाके, वो भी आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगा कि कहीं ना कहीं वो आपको हील करेगा और आपको नेगेटिविटी को रिलीज करने के लिए हेल्प करेगा। यहाँ पर लिख के ड्रीम्स भी मुझे मैसेज मिल रहा है कि कोई भी तरह के आपके ड्रीम्स हैं या गोल्स हैं या जो भी आप अचीव करना चाहते हो, तो उसके बारे में लिख कर आपको हेल्प मिलेगी।
ये अगेन नेचर में है। जितना आप अपने आप की केयर करोगे, जो यहाँ पे भी मैसेज था, अपने आप को प्यार करोगे, जितना आप समय भी दोगे इस वीक में, अपने आप ऊपर ध्यान भी दोगे, आप अपने आप पर, अपने आप को प्रायोरिटाइज करोगे, वो भी आपके हेल्पफुल होगा आपको नेगेटिविटी रिलीज करने में। यानी कि जो आप अपने आप को जज कर रहे हो या कुछ चीज़ें जो आप रिलीज नहीं कर पा रहे हो, लेकिन अगर आप अपने आप को डिस्ट्रैक्ट करते हो, अपना फोकस अपने ऊपर ले जाते हो कि मुझे क्या करना अच्छा लगता है, तो नेगेटिविटी के ऊपर फोकस करने से या नेगेटिव थिंकिंग को छोड़कर अगर जो चीज़ें आपको करनी अच्छी लगती हैं, you know nature में जाना, अपना ध्यान रखना, ड्रेसअप होना, ग्राउंडिंग करनी, नेचर में घूमना, पानी के पास बैठना, तो जो काम आपको अच्छे लगते हैं वो करोगे आप जब, तो वो अपने आप आप लेट करोगे उस नेगेटिविटी को रिलीज करना और इस यूनिवर्सल एनर्जी से कनेक्ट होना, इस होप से कनेक्ट होना। यहाँ पर किसी तरह की आप सक्सेस को मैनिफेस्ट कर रहे हो इस स्टार कार्ड के साथ, डेफिनेटली। यहाँ पर ड्रीम्स हैं, यहाँ पर फेथ है, यहाँ पर किसी तरह की सक्सेस भी आप मैनिफेस्ट कर पा रहे हो स्टार कार्ड के साथ। अपनी इंट्यूशन का सुनना बहुत हेल्पफुल होगा स्टार कार्ड के साथ, जितनी वो दिख रही है। आपकी क्राउन चक्रा की एनर्जी एक्टिव रहेगा, आपका क्राउन चक्रा, थर्ड आई चक्रा आपका एक्टिव रहेगा। बहुत सारी इंफॉर्मेशन आप चैनल कर पाओगे जो आपको हेल्प करेंगी इस नेगेटिविटी को रिलीज करने में और आपको अपने सेल्फ लव में और अपने ड्रीम्स पर फोकस करने में ये एनर्जी आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। Oh my God. बहुत सारे कार्ड निकले हैं यहाँ पर, वो देख लेते हैं। टेन ऑफ स्वॉर्ड्स से यहाँ पर ओवर थिंकिंग है या किसी चीज़ का मुझे डिसीजन भी लग रहा है कि किसी चीज़ को आपको रिलीज़ करना है लाइफ में से, आ, जो आपको और सर्व नहीं कर रही है। ये कोई इसी तरह की सिचुएशन हो सकती है, खुद की आपकी ओवर थिंकिंग हो सकती है ये, और आ, किसी तरह के पर्सन को छोड़ना, सिचुएशन को छोड़ना, रिलीज़ करना, वो भी मुझे यहाँ पर लग रहा है। टेन ऑफ सोर्ड्स जो ख़त्म हो चुका है, फिनिश हो चुका है, कोई साइकिल ऐसा आपका।
आ, मुझे ये भी सुन रहा है को डिपेंडेंसी तो कहीं ना कहीं अगर आप किसी साइकिल में फंसे हुए थे, किसी पैटर्न में फंसे हुए थे, तो आपको भी ये यहाँ पर बताया जा रहा है कि यू आर गुड इनफ, आप हैंडल कर सकते हो अकेले जो भी चीज़ें आप हैंडल करना चाहते हो। किसी तरह का मैसेज आपको मिल सकता है प्रिंसेस ऑफ स्पोर्ट्स से, किसी तरह की क्लैरिटी आपको मिल सकती है जिसका आप शायद इंतज़ार कर रहे थे, चाहे वो आपके अबंडेंस से रिलेटेड है, चाहे वो आपकी सक्सेस से रिलेटेड है, चाहे वो आ, इस एंडिंग से रिलेटेड है। किसी भी तरह का ये मैसेज हो सकता है जो आप शायद रिसीव कर पाओगे। बहुत देर से आपने इसकी आ, वेट की है। यहाँ पर जो भी आप अपने आप को आ, अगर आप ध्यान दोगे अपने टैलेंट्स के ऊपर, जैसे मैंने पहले भी बोला, और उनके लिए अगर आप एक्शन ले रहे हो इस हफ्ते में, अपने पैशन के ऊपर ध्यान दे रहे हो, इस टेन ऑफ सोर्ड्स से बाहर निकलकर फोकस कर पा रहे हो, अपने फ्यूचर के बारे में सोच पा रहे हो, अपनी जर्नी के बारे में प्लान कर पा रहे हो और उसके लिए एक्शन ले पा रहे हो, अपना कोई क्रिएटिविटी या पैशन हो सकता है आपका। इसलिए यहाँ पर you are good enough, you are good enough यहाँ पर मैसेज है, इसीलिए सिर्फ ये आपको आपके कॉन्फिडेंस को बूस्ट करने के लिए, आपको विश्वास दिलाने के लिए कि आप आगे बढ़ो इस जर्नी में और आप कर सकते हो। तो यहाँ पर जिसके भी आप एक्शन लेने वाले हो, वो आपकी डेस्टिनी या पर्पस हो सकता है जिसके लिए आप वो कर रहे हो, किसी तरह का आपका कोर्स हो सकता है जो आप लेना चाह रहे हो, सीखना चाह रहे हो, कुछ कोई नई डायरेक्शन चूज कर रहे हो, जो जैसे मैंने पहले बोला। यहाँ पर बहुत सारी आपके लिए एक तो ये स्ट्रेंथ दिखाता है द सन का कार्ड, लाइफ पर्पस को दिखाता है, डेस्टिनी को दिखाता है, उसके साथ कनेक्ट होना, क्योंकि आप राइट नाउ मुझे पूरी तरह से इंडिपेंडेंट, सेल्फ रिलायंट लग रहे हो कि आप कर सकते हो जो भी जिस चीज़ पे भी आप फोकस करोगे और थोड़ा भरोसा रख के अपने ऊपर आगे बढ़ोगे उसके साथ, you know confidence के साथ। ये क्वीन ऑफ वॉन्ड्स में कॉन्फिडेंस है जो वो करना चाहती है, किसी भी तरह का अपना पैशन, क्रिएटिविटी, किसी तरह का अपना टैलेंट को फॉलो कर रही है, उसमें आपको आपकी मस्कुलाइन है यहाँ पर, फेमिनाइन है यहाँ पर, तो पूरी तरह से आप बैलेंस के साथ आगे बढ़ने वाले हो, एक्शन लेने वाले हो इस लाइफ पर्पस के लिए। स्पिरिचुअली कुछ ऐसा हो सकता है जो आप करना चाह रहे थे, इस साइकिल से बाहर आकर आप करना चाह रहे थे, तो आप में उसके लिए बहुत सारी सक्सेस, अबंडेंस आप इस वीक में मैनिफेस्ट कर रहे हो। रिकॉग्निशन आपको मिलने वाली है, सक्सेस मिलने वाली है किसी तरह की, जो मैंने पहले भी बोला है, यहाँ पे भी मुझे नजर आ रही थी स्टार कार्ड में। तो यहाँ पर आप सोर्ड की एनर्जी है पीछे, प्रिंसेस ऑफ सोर्ड्स, कुछ नया सीखना, कुछ नया करना, कोई मैसेजेस रिसीव करना जो आपको हेल्प करे। सपोज अगर आप ये रीडिंग देख रहे हो तो आपको किसी तरह की अगर इंतज़ार था इस तरह की वैलिडेशन का कि जो मैं करने जा रही हूँ या करने जा रहा हूँ, क्या वो सक्सेसफुल होगा? तो वो आपके लिए ये मैसेज है यहाँ पर प्रिंसेस ऑफ सोर्ड्स की तरफ से कि मैं आपको मैसेज दे रही हूँ कि इस साइकिल से बाहर निकलिए और यहाँ तक पहुँचिए। अपनी जो भी आप करना चाहते हो तो उसमें आप अपनी आप की हेल्प कर सकते हो, क्योंकि आप कर सकते हो। <laughs> तो देख लेते हैं थर्ड कार्ड जो यहाँ पे निकला है, third energy, be bold and make the first move, वो आपको क्या मैसेज दे रहा है। <laughs> सो टैरो से देख लेते हैं। सक्सेस है यहाँ पर, अबंडेंस है, रिकग्निशन है, न्यू साइकिल है, जिसके लिए आप ही यहाँ पर क्वीन ऑफ वॉन्ड्स और सन जो है आपका सन स्ट्रांग हो रहा है। जो जब हम लोगों का सन या मस्कुलाइन साइड बैलेंस में आती है या स्ट्रांग होती है, ये हम लोगों को हेल्प करती है। जो मून साइकिल्स हमारे, या मून साइकिल्स नहीं, जो हमारे साइकिल्स चल रहे होते हैं हमारी इमोशनल या ओवर थिंकिंग की वजह से या मूड स्विंग या उसको हील करना, नया उसमें से बाहर निकलना, नया साइकिल शुरू करना और अपने लिए कुछ कर पाना, प्रायोरिटाइज कर पाना, अपने आप को, अपने आप को अहमियत देनी, अपने आप को पहचानना, अपनी सेल्फ वर्थ को समझना, अपने टैलेंट्स को यूज़ करना और अपने आप को इंस्पायर करना और उसके लिए एक्शन लेना, ये सब पॉजिटिविटी तभी आती है जब हम लोग कुछ रिलीज करते हैं। माय गॉड, बहुत सारे कार्ड्स निकल आए हैं यहाँ पर फिर से। सेवन ऑफ कप से यहाँ पर आप अपने आप को फ्रीडम दे रहे हो, फ्रीडम दे रहे हो यानी कि आप अपने आप को, जैसे मैंने पहले भी बोला, प्रायोरिटाइज करना, अपने आप को फ्री करना कि आप डिज़र्व करते हो, आप डिज़र्व करते हो, अपने आप को फ्री करना ट्रांसफॉर्मेशन के लिए, अपने आप को सरेंडर करना इस ट्रांसफॉर्मेशन के लिए, मूव करने के लिए, बोल्ड रहने के लिए, दुनिया से कुछ अलग करने के लिए, भीड़ से कुछ अलग करने के लिए। तो यहाँ पे आप वो कर पा रहे हो जिसमें अगेन आपको यूनिवर्स काफ़ी हेल्प करने वाला है। जब आप रेडी हो इस ट्रांसफॉर्मेशन के लिए तो यूनिवर्स आपके साथ खड़ा है। किसी ना किसी तरह की आपकी हेल्प भी हो सकती है सोलमेट की तरफ से आपको। डेफिनेटली ये मुझे स्पिरिचुअल वर्ल्ड से आपको हेल्प आती नज़र आ रही है, जो आपको हेल्प कर रहे हैं, क्योंकि आप अब समझ गए हो किस तरह से आप सरेंडर करना है, किस तरह से इस ट्रांसफॉर्मेशन को फॉलो करना है और किस तरह से आप रियली चाहते हो इस चेंज को लेके आना अपनी लाइफ में। तो यूनिवर्स भी रेडी है आपको हेल्प करने में, आपको आ, अपने ही ड्रीम्स को मैनिफेस्ट करने में, इस ग्रोथ के लिए, आपको सक्सेस देने के लिए, फ्रीडम देने के लिए रेडी है।
यहाँ पर मून कार्ड के साथ अगेन मुझे लग रहा है किसी तरह का साइकिल, यहाँ पे प्रिंसेस सोर्ड से कोई मैसेज हो सकता है, कोई सीक्रेट हो सकता है जो बाहर आ रहा है, जो आपको मिल रहा है, या आप यूनिवर्स के साथ किस तरह से काम करते हो अपनी लाइफ को चेंज करने के लिए, ये वो भी गाइडेंस आपके लिए हो सकती है जो मून कार्ड से आपको दी जा रही है। कईयों के लिए इंट्यूशन, आपकी साइकिक एबिलिटी ही से आपको बता रही है कि किस तरह से आप इस अपने आप को ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्म कर सकते हो, किस तरह से आप अपनी हेल्प कर सकते हो, किस तरह से स्पिरिचुअल वर्ल्ड के साथ कनेक्ट करके आप किस तरह से मैसेजेस रिसीव करके उनके लिए एक्शन ले सकते हो, क्योंकि यहाँ पर यूनिवर्स आपके लिए रेडी है आपको हेल्प करने के लिए। टेन ऑफ चैलिसेस, वो देना खुद को यहाँ पर जो आपको सबसे ज़्यादा प्यारा है इमोशनल हीलिंग के लिए। वो करना सेवन ऑफ कप से टेन ऑफ चैलिसेस में अपनी फैमिली के साथ कनेक्ट होना, you know emotional exchange है यहाँ पर, इमोशनल हैप्पीनेस है, और साथ में ये दिखा रहा है कि अपने ड्रीम्स को जब हम लोग फॉलो करते हैं ना, जो हम रियलिटी में चाहते हैं, जब हम लोग अपने आप को फ्री करते हैं बिना रेजिस्टेंस के, अपने आप को अलाउ करते हैं कि आप अपनी वर्थ को समझने की, और आप कहीं ना कहीं मायने रखते हो, आप यूनिक हो, आप में वो पोटेंशियल है, जब हम लोग उससे कनेक्ट कर पाते हैं ना, तो भी टेन ऑफ चैलिसेस की आपको हैप्पीनेस मिलती है। You know यहाँ पे है बोल्ड होना, तो वो ही ये लड़की कर रही है सेवन ऑफ चैलिसेस से बोल्ड होना। जब आप बोल्ड हो रहे हो, you know change के लिए रेडी हो रहे हो, एक्सेप्ट कर रहे हो कि आपको ट्रांसफॉर्मेशन में से गुजरना है, तो यूनिवर्स रेडी है आपको हेल्प करने के लिए, आपकी इंट्यूशन को इंट्यूटिवली मैसेजेस देने के लिए आपको, और यहाँ पर आप जा रहे हो टेन ऑफ चैलिसेस में। आप देख रहे हो यहाँ पे फाइनल कार्ड कितने, द स्टार का कार्ड है, यहाँ पर सिक्स ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, टेन ऑफ चैलिसेस का कार्ड है। तो यहाँ पे जो भी आपने अपने ड्रीम्स के ऊपर विश्वास रखा या यूनिवर्स के ऊपर विश्वास रखा अपने ड्रीम्स को लेकर, वो आपके पूरे हो रहे हैं। कईयों के करियर से रिलेटेड सक्सेस, अपनी क्रिएटिविटी से रिलेटेड सक्सेस है, और कहीं ना कहीं वो आपको उससे मिलाया जा रहा है जो आप मैनिफेस्ट कर रहे थे बहुत देर से। गणेशा गाइडेंस देख लेते हैं आप लोगों के लिए नेक्स्ट सेवन डेज के लिए। यहाँ पे है प्रॉस्पेरिटी। आप शायद रूट चक्रा पे काम कर रहे हो या रूट चक्रा आपका हील हो रहा है। तो दो कार्ड मेरे पास यहाँ पर हैं।
डेफिनेटली आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ मुझे यहाँ पे नज़र आती है। जो भी अगर आप स्पिरिचुअली एक्सक्यूज मी आगे बढ़ने के लिए यहाँ पे गणेशा बोल रहे हैं, जो भी आप करना चाहते हो राइट now आपको डायरेक्शन दी जा रही है। आपको वो स्टेबिलिटी आप क्रिएट करने जा रहे हो, जो इस भी डायरेक्शन में आप जा रहे हो, वहाँ पे आपके लिए बहुत सारी अबंडेंस आपके लिए वेट कर रही है, बहुत सारी ग्रोथ आपके लिए वेट कर रही है। तो आपको बैठना नहीं है, आपको एक्शन लेना है। और ये जो भी आप स्टेबिलिटी ढूंढ रहे हो अपने फ्यूचर के लिए तो वो यहाँ पर मैनिफेस्ट हो रही है, जिस भी आप डायरेक्शन को चूज़ करने वाले हो या जो भी काम करने वाले हो इस वीक में, आपकी पॉजिटिविटी, आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ, आपके एक्शंस, आपकी बोल्डनेस जो होगी वो आपको हेल्प करेगी आपको आगे बढ़ाने में और आपके लाइफ में स्टेबिलिटी लाने के लिए। ये भी मुझे ऐसे ही लग रहा है, बी बोल्ड, सेल्फ एक्सप्रेशन का कार्ड है, जो चाहते हो अपने ट्रुथ को फॉलो करो, क्या करना चाहते हो। बहुत सारी कम्युनिकेशन है यहाँ पर जो आपको यूनिवर्स के साथ भी कनेक्ट करती है, क्योंकि आप बोलते हो चाहे सोचते हो या एक्सप्रेस करते हो तो वो ना ही तो आपको बाकी लोगों के साथ इंटरेक्ट करने में हेल्प करती है, अपना सच बताने में, और साथ में यूनिवर्स के साथ भी कनेक्ट करने में कि किस तरह से आप सोच रहे हो, बोल रहे हो, वो आ, आपको हेल्प करती है। आप अगर पॉजिटिव सोच रहे हो तो पॉजिटिविटी आपकी लाइफ में you know manifest होती है। अगर आप नेगेटिव थॉट्स के साथ हो तो वो मैनिफेस्ट कर पाते हो। तो इस वीक में जो है आप बहुत सारी आ, मुझे लग रहा है कि ग्रोथ है आपकी जो मुझे यहाँ पे दिख रही है, और बहुत स्पिरिचुअल ग्रोथ भी मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। अपने आप को आ, बोलने के लिए अब आप चुप नहीं रहोगे। जो भी आप करना चाहते हो, जो भी आप जिस तरह से भी आप एक्सप्रेस करना चाहते हो, वो आप बिना झिझक के करने वाले हो। ये आपके मुझे सरप्राइज लग रहा है। अब देख लेते हैं, एक मैसेज था मुझे यहाँ पर इस पायरेट क्रिस्टल से। <laughs> तो यहाँ पर एक ही मैसेज है जो दिखा रहा है आने वाले सात दिन के लिए कि अबंडेंस, अबंडेंस, अबंडेंस। तो यहाँ पे ये क्लैरी कंफर्म भी हो गया ये मैसेज प्रॉस्पेरिटी से कि आपकी कहीं ना कहीं अबंडेंस चाहे वो हेल्थ के लिए है, वेल्थ के लिए है, स्पिरिचुअल ग्रोथ, अपनी पर्सनल ग्रोथ, अपनी अबंडेंस के लिए, अपनी सक्सेस के लिए, मैनिफेस्टेशन के लिए, किसी भी रूप में आप इस अबंडेंस को काउंट कर सकते हो जो आपके इस वीक में आपको मिल रही है। बहुत पॉजिटिव रीडिंग है। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें मेरे चैनल को। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये रीडिंग कैसी लगी है। Thank you, thank you, thank you so much for watching and bye for now.